जय हैं वेलकम टो विदीत एजुकेशन गाइस आज का ये वीडियो बहुत इंपोर्टेंट होने वाला है महारास्ट्रा बीट सीटी को लेके अगर आपने कुछ भी नहीं पड़ा तो आपको एक्जाम में क्या करना चाहिए ओके फॉस्ट अपॉल हम लोग बात करेंगी की प विदेंटी वाइस में अब टीटर्फीन में यह उस्ट का फेटर दिये सकते हो आपकी जो स्ट्राटजी एडा शुट बेंपारशन इंड़ पेपर मोड में होना चाहिए ऐगने घंबल पेपर पैटन का मॉक्त स्वीलाउंच कर दिया है So this is the right time आप mock test लिख सकते हो, दो दिन है So you can prepare, दो mock test हमने launch कर दिया है और अगर आपको mock test चाहिए तो आप screen पे दिये होए नमबर पे आप call कर दीजे और description और comment box में Google form है Okay, उसको भी fill कर सकते हो हमारी team आपसे contact कर लेगी So this is about the mock test अब paper कैसे attend करना है Guys, jumble paper pattern है तो यह देखिए कि आप सबसे easy कौन से easily solve कर सकते हो question में बहुत जादा time आपको हर एक question को नहीं देना है एकदम fight नहीं करना है question के साथ आपको आ रहा या तो नहीं आ रहा GK का तो यह तो सीधा सीधा है Teacher aptitude में आपको positive approach वाले जो भी options दिख रहे उसको tick करना है और उसके बाद English का है तो English में RC को कैसे solve करना है reading comprehension Guys, 2 से 3 RC के passages आएंगे Okay, 2 तो आते हैं तो कम से कम 10 mark का तो RC आता है तो कैसे RC को solve करना है कैसे understand करना है RC को and questions को answer कैसे find out करना है इसका complete video हमने upload कर दिया है Okay, आप देख सकते हो It is for you Now, अगर आपने अभी तक कुछ भी नहीं पड़ा है तो क्या करना चाहिए Guys, जब भी हम MCQ का exam लिखते हैं किसी भी entrance का तो psychology ऐसे रहती है कि D option जो होता है most of time आप देखोगे तो none of this all the above ये रहता है Okay, A option बहुत कम टाइम ऐसा रहता है कि right होता है option B और option C ये many of the time ये right होता है option B और option C तो अगर आपको guess करना है कि कौन सा option मैं guess करो तो mark option B और option C guess के time में अगर आपको कोई option लग रहा है कि ये confirm सही है तो आप उसी option को tick करिए तब B और C ने बट अगर guess करना है कि कौन सा करो या मुझे नहीं समझ में आ रहा है और randomly what time ऐसे होता है कि बहुत student सिर्फ टिक कर के आ जाता है okay तो option B और option C को most of tick करिएगा आपके काफी अच्छे marks बन सकते हैं okay ये exam MCQ लिखने का strategy होता है मतलब अगर आपको नहीं आ रहा है कुछ नहीं बढ़ा है तो आपके पास nothing to lose है okay तो यही एक last option बसता है कि जो option आ रहा है जो questions आपको लग रहे कि ये for sure right है तो आप वही option को टिक कर but अगर नहीं आ रहा है तो see to it that कि option B या option C में आप try कर सकते हो जिससे आपके score बनने के chances जादा होंगे और यह options होते हैं यह most of time right होते है okay none of these का option बहुत time option D होता है वो बहुत कम time ऐसे होता है कि यह right होता है okay so this is about the complete information कि अगर आपने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है तो यह video बहुत handy होगा आपके लिए बहुत important होगा अपने friends के भी साथ share कीजेगा जो B ad entrance लिख रहे है okay I hope आपको यह सारी चीजे समझ में आ गई रहेगी okay अगर फिर भी अगर कोई doubt है तो आप comment box में हमें call भी कर सकते हो comment box में Google form है वो बढ़ सकते है and guys exam से लेके admission तक सारी चीजे बताऊंगा कि कौन से college में जाना चाहे है very soon हम लोग podcast भी लेके आने वाले एक principle से मेरी बात हो रही थी तो उनके साथ एक podcast भी करने वाले so that is also we will do it कौन से colleges आपको choose करने okay so I hope आपको यह सारी चीजे completely understand हो गईगी paper का strategy में तब तक के लिए जय है